आइए देखते हैं सीटेट एनसीईआरटी Sst सामाजिक विज्ञान। अतीत का अध्ययन करने वाले को क्या कहा जाता था? अभिलेखक, अभिरक्षक, इतिहासकार, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इतिहासकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरातत्व पांडुलिपियों तथा अभिलेखों से ज्ञात जानकारी के लिए प्राय इतिहासकार किस शब्द का प्रयोग करते थे? इतिहास, स्रोत, शिलालेख, गणना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्रोत का। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया शब्द की उत्पत्ति निम्न में से किस शब्द से हुई है? इंडस, इंडिगो, इंडिका, इंडिकन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इंडस शब्द से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भरत नाम का प्रयोग निम्न में से किस क्षेत्र के निवासियों के लिए किया गया या किया जाता था? उत्तर निवासियों के लिए, उत्तर पूर्व निवासियों के लिए, पश्चिम निवासियों के लिए, उत्तर पश्चिम निवासियों के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तर पश्चिम निवासियों के लिए प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अतीत में बनी तथा प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुओं का अध्ययन करने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? इतिहासकार, पुरातत्वविद, प्रांतीय मूल्यक, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पुरातत्वविद। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा नदी के तट पर कौन लोग रहते थे? कृषक तथा पशुपालक, अभिरक्षक, संग्राहक तथा खेटक, आदिवासी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संग्राहक तथा आखेटक। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगभग आठ हजार वर्ष पूर्व गेहूं व जौ की फसलों को कहाँ उगाया गया? नर्मदा नदी के तट पर, गंगा तथा सहायक नदियों के क्षेत्र में, हिमालय पर्वत पर, सुलेमान व किंधर्व पहाड़ियों में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सुलेमान व किंधर्व पहाड़ियों में आठ हजार वर्ष पूर्व गेहूं और जौ की फसल को उगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य भारत की किन पहाड़ी क्षेत्र में कृषि का विकास हुआ? विंध्य पहाड़ियों में, सुलेमान पहाड़ियों में, एंडीज पर्वतमाला में, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विंध्य पहाड़ियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंध्य पहाड़ियों में सर्वप्रथम किस अन, किस अनाज को उगाया गया था? गेहूं, मक्का, चावल, जौ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विंध्य पहाड़ियों में चावल को सबसे पहले उगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के किनारे आरंभिक नगरों का विकास कब हुआ? बयालीस सौ वर्ष पूर्व, सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व, पैंतालीस सौ वर्ष पूर्व, आठ हजार वर्ष पूर्व। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा नदी के तट पर कौन लोग रहते थे? कृषक तथा पशुपालक, अभिरक्षक, संग्राहक तथा खेटक, आदिवासी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संग्राहक तथा आखेटक। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगभग आठ हजार वर्ष पूर्व गेहूं व जौ की फसलों को कहाँ उगाया गया था? नर्मदा नदी के तट पर, गंगा तथा सहायक नदियों के क्षेत्र में, हिमालय पर्वत पर, सुलेमान व किंधर पहाड़ियों में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सुलेमान व किंधर पहाड़ियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य भारत के किन पहाड़ी क्षेत्र में कृषि का विकास हुआ? विंध्य पहाड़ियों में, सुलेमान पहाड़ियों में, इंडीज पर्वतमाला में, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विंध्य पहाड़ियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंध्य पहाड़ियों में सर्वप्रथम किस अनाज को उगाया गया था? गेहूं, मक्का, चावल, जौ। इसका right answer option number C, चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के किनारे आरंभिक नगरों का विकास कब हुआ? बयालीस सौ वर्ष पूर्व, सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व, पैंतालीस सौ वर्ष पूर्व, आठ हजार वर्ष पूर्व। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का समूह का उल्लेख किस वेद में मिलता है? यजुर्वेद, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऋग्वेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के अधिकतर अभिलेख किस लिपि में प्राप्त लिखे गए थे? संस्कृत, हिंदी, यूनानी, ब्राह्मी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्राह्मी अभिलेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफगानिस्तान में अशोक के आदेश पर लिखा गया अभिलेख किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत तथा संस्कृत, संस्कृत तथा ब्राह्मी, यूनानी तथा अरमेइक, अरमेइक तथा संस्कृत। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यूनानी तथा अरामेइक में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव इतिहास की निन्यानवे प्रतिशत घटनाएं किस काल में मानी जाती है? पूरा पाषाण काल में, मध्य काल में, नव पाषाण काल में, मध्य पाषाण काल में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पूरा पाषाण काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा के दक्षिण में सोन नदी के आसपास का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? अवध, मगध, चंदेरी, कालीबंगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Magadh. Next question, वर्तमान में वर्ष गणना निम्न में से किस की जन्मतिथि से की जाती है? यहोवा, ईस्टर, ईसा मसीह, यूहन्ना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ईसा मसीह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी वर्ष को लिखने की पद्धति के अनुसार बीसी का तात्पर्य है ब्रेक क्राइस्ट, बिफोर क्राइस्ट, उपरोक्त ए तथा बी दोनों, बिफोर केनर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, before Christ. Next question, अंग्रेजी वर्ष में लिखने वाली अंग्रेजी वर्ष में लिखने की पद्धति के अनुसार एडी का तात्पर्य है Anno Domini, Anglo Domini, era Domini, after Domini. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Anno Domini. Next question, देखा गया है कि कभी-कभी अंग्रेजी वर्ष के लिए एडी के स्थान पर निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? ईडी का, आईवी का, सी का, ईसी का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी वर्ष में लिखने की पद्धति के अनुसार बीपी का अर्थ है before first, before present, before ping, before पैंथिंग्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, before present. Next question, वैदिक ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ किसको माना गया है? सामवेद, यजुर्वेद, ऋग्वेद, अथर्ववेद। इसका right answer option number C Rigveda को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरण्य ग्रंथों में किस विषय का वर्णन मिलता है? आर्थिक तथा सामाजिक, दार्शनिक तथा रहस्यात्मक, धार्मिक तथा शैक्षणिक, मनोवैज्ञानिक तथा नैतिक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दार्शनिक तथा रहस्यात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों का अर्थ समझने के लिए किसकी रचना की गई? ग्रंथियों की, उपनिषद की, वर्ण की, वेदांगों की। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वेदांगों की। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रारंभ में बौद्ध धर्म ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए थे? संस्कृत, पाली, प्राकृतिक, मैथिली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाली भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईसा पूर्व छठी शताब्दी के सोलह महाजनपदों का विवरण किस ग्रंथ से मिलता है? यजुर्वेद, अथर्ववेद, अंगुत्तर निकाय, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Anguttara Nikaya. Thank you friends, अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।